हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए चिकन पॉकेट्स बनाने की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये चिकन पॉकेट्स बनाना बेहद आसान है और खाने में बहुत मज़े के लगते हैं। तो इस रमज़ान एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस आसान सी रेसिपी को। तो आइए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन Ingredients की ज़रूरत है। Chicken Pockets बनाने के लिए मैंने 200 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है और इसे उबाल लिया है। एक बड़े साइज़ का आलू लिया है, इसे भी उबाल कर मैश कर लिया है। आधा कप मैदा लिया है, पाँच टेबल स्पून Mayonnaise ली है और आधा कप हरा धनिया लिया है। एक Medium size के प्याज को चॉप कर लिया है, छः Bread slice लिए हैं और कुछ पाउडर मसाले, वन टीस्पून नमक लिया है, वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और वन टीस्पून Chilli flakes ली है, वन टीस्पून Chat masala और हाफ़ टी स्पून Zeera powder. तो सबसे पहले हम चिकन को दूसरे बाउल में पलट लेते हैं और चिकन को मैंने उबाल कर इसका रेशा रेशा अलग कर लिए थे और अब हम इसमें उबला हुआ आलू भी डाल देंगे, हरा धनिया और सभी पाउडर मसाले डाल देते हैं और प्याज भी हम इसमें डाल देंगे और साथ में डालेंगे Mayonnaise और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो चिकन में हमने सभी मसालों को मिक्स कर लिया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं और Bread slice ले लेंगे और इसके किनारों को इस तरह से कट कर लेंगे। इसके किनारे हमें वेस्ट नहीं करने हैं, मिक्सी के जार में डालकर इसके Bread crumbs बना लेंगे। और अब मैदे में हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। इसमें तकरीबन एक कप पानी का इस्तेमाल हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से इसका हमें पतला घोल बना लेना है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं और ब्रेड का slice ले लेंगे और इसके ऊपर वन टेबल स्पून भर के स्टफिंग रखेंगे और इसे इसके चारों तरफ फैला देंगे इस तरह से। और अब दूसरा ब्रेड का slice लेकर इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे और हल्का सा प्रेस करेंगे और चाकू की मदद से इसे ट्रायंगल शेप में कट कर लेंगे। ये देखिए एक सैंडविच हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो सभी सैंडविच हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो सभी सैंडविच हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इसकी कोटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसे मैदे में डिप करेंगे बस दो सेकंड के लिए और फ़ौरन ही निकाल लेंगे इसे और हाथ से इस तरह से दबाकर इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे और Bread crumbs में इसे कोट कर लेंगे। तो बहुत अच्छे से कोट कीजिएगा इसे Bread crumbs में। तो एक सैंडविच हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो सभी सैंडविच हम इसी तरह से कोट करके रख लेंगे पहले।
मैं आपको एक और दिखा देती हूँ। पहले हम इसे मैदे में डिप करेंगे और इसे अच्छी तरह से हाथ से दबाकर इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे और फिर इसे Bread crumbs में इस तरह से कोट कर लेंगे और इस तरह से हम सभी Chicken Pockets बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आइए अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तेल हमारा मीडियम हॉट होना चाहिए और अब हम एक एक Chicken Pockets उठाकर तेल में डालते जाएंगे। एक बारी में दो या तीन ही Chicken Pockets फ्राई करेंगे और बस इसमें अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। और जब ये एक साइड से फ्राई हो जाएंगे तो हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। तो ये देखिए एक साइड से ये फ्राई हो गए हैं। अब हम इसकी साइड चेंज कर देते हैं और दूसरी साइड से भी हम इसे इसी तरह से अच्छा गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। और अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक मैंने इन्हें फ्राई कर लिया है। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है हमारे Chicken Pockets पर। और बाकी के Chicken Pockets भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। एक अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इन्हें भी फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए एक साइड से इन पे भी अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। अब हम इसकी साइड को भी चेंज कर देते हैं और दूसरी साइड से भी हम इसे इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए बाकी के Chicken Pockets भी हमारे फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें भी निकाल लेते हैं। तो देखा आपने कितना आसान है इन Chicken Pockets को बनाना और खाने में भी ये बहुत मज़े के लगते हैं। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ ये अंदर से भी कितने मज़े के बने हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। फिर मिलूँगी आपसे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।